Hello everyone and welcome back to another video. So friends, इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको एक्सेंचर की एक फ्रेशर जॉब के बारे में बताया था, तो अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी तो उसको भी जरूर देखना एंड उस जॉब के लिए भी जरूर अप्लाई करना। लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा। एंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको और भी कंपनीज के लिंक मिलेंगे, अगर आपने उनके लिए अप्लाई नहीं किया है तो उनके लिए भी जरूर अप्लाई करना, काफ़ी लिंक अभी भी एक्टिव हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक और जॉब के बारे में बताने वाला हूँ जिसकी नोटिफिकेशन आपकी thinkitive की तरफ से आई है एंड इस जॉब के लिए फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बताऊंगा आपका यहाँ इस जॉब में क्या जॉब रोल होने वाला है, क्या जॉब लोकेशन होने वाली है, कौन कौन इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकता है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा प्रोसेस बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने जो है टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसमें आपको free courses, internships and fresher job से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। एंड अगर आपका कोई डाउट होता है तो आप मेरे से डायरेक्टली पूछ सकते हैं, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं thinkitive की जॉब के बारे में। तो उसके लिए आपको thinkitive डॉट कॉम की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ट्रेनिंग सॉफ्टवेयर इंजीनियर का जॉब रोल देखने के लिए मिलेगा, जिसकी लोकेशन आपको पुणे बताई गई है। बट जैसा कि आप अभी पेंडेमिक देख रहे हैं, तो अगर आपका अभी जॉब में सिलेक्शन होता है तो आपको यहाँ पे वर्क फ्रॉम होम काम करना होगा। बात करें इस जॉब के लिए कौन कौन अप्लाई कर सकता है, तो अगर आपने B E, B Tech, M E, M Tech, M C A की है कंप्यूटर साइंस से या I T की फील्ड से एंड आप 2018, 19, 20, 21 बैच के स्टूडेंट हैं तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नीचे इन्होंने कुछ स्किल्स भी मेंशन करी हैं जो कि आपके पास होनी चाहिए इस जॉब में अप्लाई करने के लिए। तो आपकी यहाँ इस जॉब में strong communication and interpersonal skill होनी चाहिए। आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग करना आना चाहिए, मतलब सिस्टम या सॉफ्टवेयर में कोई बग या एरर आता है तो आपको उसको सॉल्व करना आना चाहिए। आपको software development, programming language like C, C plus plus, Java, Python, JavaScript की भी नॉलेज होनी चाहिए। साथ ही आपको data structure and front end की भी नॉलेज होनी चाहिए। तो अगर आपके पास ये सब स्किल्स हैं तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नीचे यहाँ इन्होंने जॉब डिस्क्रिप्शन में बताया कि आपको यहाँ पे इस जॉब में क्या काम करना होगा। तो आपको यहाँ पे इस जॉब में प्रॉब्लम सॉल्विंग का काम करना होगा, जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया बग एरर सॉल्व करने होंगे। एंड आपको यहाँ इस जॉब में एज अ क्विक लर्नर की तरह काम करना होगा। एंड आपको लॉजिकल एंड डिजाइनिंग कॉन्सेप्ट की भी अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। एंड आपको fundamental C, C plus plus and OOPS concept के साथ H T M L, JavaScript and C S S की भी नॉलेज होनी चाहिए। एंड आपको स्प्रिंग एंड एंगुलर जे एस की भी नॉलेज होनी चाहिए। एंड आपको यहाँ इस जॉब में database, defect fixing and performance optimization का काम भी करना होगा। उसके बाद इन्होंने यहाँ पे इंटरव्यू प्रोसेस बताया है कि आपको यहाँ पे सबसे पहले एक ऑनलाइन असेसमेंट देना होगा, जिसका लिंक आपको अप्लाई करने के बाद आपकी ईमेल आईडी पर 10-15 दिन में भेज दिया जाएगा। असेसमेंट क्लियर करने के बाद आपके यहाँ पे दो टेक्निकल इंटरव्यू होंगे, L one and L two. Technical interview clear करने के बाद आपका यहाँ पे मैनेजरियल एंड लॉजिकल राउंड होगा एंड लास्ट में आपका एच आर राउंड होगा। ये सारे राउंड्स क्लियर करने के बाद आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाएगा। अब बात करें आपको इस जॉब के लिए अप्लाई कैसे करना है, तो आपको यहाँ पे नीचे अप्लाई now का एक बटन देखने के लिए मिलेगा।
तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पे नीचे आना है। यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट नोट्स में बताया कि आपको यहाँ पे कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक की वजह से यहाँ पे वर्क फ्रॉम होम काम मिलने वाला है। बट जैसे ही सब ठीक हो जाएगा तो आपको इनकी पुणे ऑफिस लोकेशन पे जाके काम करना होगा। एंड आपकी जो सैलरी होने वाली है वो आपकी तीन लाख पर एनम होने वाली है इस जॉब में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक फ्रेशर हैं तो आप इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल मिस मत करना, इस जॉब के लिए जरूर अप्लाई करना। साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करना ताकि वो भी इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाए। अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे नीचे I agree पे क्लिक करके नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का गूगल फॉर्म ओपन होगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना फुल नेम डालना है, अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, अपनी ईमेल आईडी डालनी है, अपनी क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है, अपनी स्पेशलाइजेशन सेलेक्ट करनी है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे graduation, post graduation, pass out year डालना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे अपने ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन के एग्रीगेट स्कोर डालने हैं। एंड अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आपको यहाँ पे उसके मार्क्स डालने हैं। एंड अगर आपके पास डिप्लोमा नहीं है तो आप यहाँ पे जीरो भी लिख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी स्टेट सेलेक्ट करनी है, अपनी सिटी डालनी है, अपना कॉन्टैक्ट नंबर डालना है। उसके बाद अगर आपके पास कोई जॉब ऑफर है तो आपको वो बताना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी स्काइप आईडी डालनी है, आप चाहो तो इसे छोड़ भी सकते हैं। देन उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी passport size and resume upload करना है। देन नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ सबसे पहले अपनी एक्सपेक्टेड सैलरी सेलेक्ट करनी है। देन उसके बाद आपसे यहाँ पे पूछा है कि आप पुणे रीलोकेट कर सकते हो या नहीं, तो आपको यहाँ पे येस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि आप इस कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के बाद इनके ऑफिस जाकर काम कर सकते हो या नहीं, तो आपको यहाँ पे भी येस पे क्लिक करना है। देन उसके बाद अगर आपका कोई फर्दर एजुकेशन प्लान है तो आपको यहाँ पे वो बताना है, तो आप इसमें अपने हिसाब से येस या नो फील कर सकते हैं। देन आपको फिर नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ बेसिक क्वेश्चंस आएंगे, तो आपको इनके आंसर्स देने हैं। इन सबके आंसर्स देने के बाद आपको यहाँ पे नीचे फिर नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी स्किल्स बतानी है कि आपको यहाँ पे कौन सी लैंग्वेज अच्छे से आती है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे बताना है कि आपने जो फाइनल ईयर में प्रोजेक्ट बनाया था अपने कॉलेज में, वो इनमें से कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज करके बनाया था। इन सबको फिल करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करोगे तो आपकी एप्लीकेशन इस जॉब के लिए सबमिट हो जाएगी। एंड आगे का जो भी प्रोसेस होगा लाइक ऑनलाइन असेसमेंट, इंटरव्यू वगैरह, वो आपको आपकी मेल के थ्रू बता दिया जाएगा। सो फ्रेंड्स, अगर आप एक फ्रेशर हैं तो आप इस जॉब के लिए जरूर अप्लाई करना। एंड अप्लाई करने में अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप मेरे से नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करें। एंड टेलीग्राम ग्रुप को भी जरूर ज्वाइन करना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.